हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास टेंथ का DOE की तरफ से आपको एक मैथ्स की support material की बुक मिली है इंग्लिश मीडियम में, सेशन 2023 टू 24 की। इस बुक में हमने अपने काफ़ी सारे चैप्टर्स कर लिए हैं। चैप्टर नंबर टू कंप्लीट हो चुका है, चैनल पे अपलोड है, एक प्लेलिस्ट बनी है, आप वहाँ से कर सकते हैं। चैप्टर थ्री भी चल रहा है, वो भी कंप्लीट होने वाला है। चैप्टर नंबर एट हमने स्टार्ट कर दिया है साथ के साथ इंट्रोडक्शन टू trigonometry, जिसके मैंने आपको वन टू फाइव क्वेश्चंस करा दिए, प्लस जो cbse में आए हुए हैं वो क्वेश्चंस ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुके हैं। तो आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स टू टेन। तो चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, if x is equal to a sine theta and y is equal to a cos theta, then find the value of x square plus y square. आपको x और y की वैल्यू दे रखी है साइन और कॉस के फॉर्म में, और आपसे क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालो। तो x की जगह मैंने x की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी, सेम ऐसी y की जगह मैंने यहाँ पर y की वैल्यू पुट कर दी। तो ये हो जाएगा a square sine square theta, ये हो जाएगा a square cos square theta, दोनों पे स्क्वायर है। ए स्क्वायर मैंने कॉमन ले लिया तो sine square theta plus cos square theta बचेगा। अब आपको पता है एक आइडेंटिटी होती है, sine square theta plus cos square theta one होता है, तो ए स्क्वायर इंटू वन, तो आपका आंसर ए स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर है क्वेश्चन सेवन। चलिए question six, sorry question number seven में आपसे क्या कह रहे हैं, if cos A is equal to three upon five then find the value of four plus four tan square A. आपको वैल्यू इसकी निकालनी है और आपको इन्फॉर्मेशन कॉस की दे रखी है, तो कुछ ऐसा करो कि ये कॉस में कन्वर्ट हो जाए। तो मैंने यहाँ पर फोर कॉमन ले लिया तो one plus tan square A बचा। अब एक आइडेंटिटी होती है कि सेक स्क्वायर ए जो है वो one plus tan square A के बराबर होता है, तो यहाँ आ जाएगा four sec square A. Sec square A cos square का उल्टा होता है कॉस का, तो उसको ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये आ जाएगा फोर अपॉन में कॉस स्क्वायर ए। अब कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू यहाँ पर से निकाल लो, कॉस ए की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव है, तो कॉस स्क्वायर ए की हो जाएगी नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो फोर अपॉन में नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, तो four into twenty five upon में नाइन आ जाएगा, तो ये आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर हंड्रेड अपॉन नाइन आपका आंसर। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर एट में आपसे क्या कह रहे हैं, find the value of nine sec square A minus nine tan square A. इसकी वैल्यू निकालनी है, बहुत बार ये एग्जाम में आया हुआ अभी क्वेश्चन है, वन मार्क में, बहुत आसान क्वेश्चन है। नाइन कॉमन ले लिया, sec square A minus tan square A बचा। अभी हमने यहाँ पर एक आइडेंटिटी की थी ये।
तो अगर आप tan square A left side पे ले आओगे तो sec square A minus tan square A की वैल्यू वन आ जाएगी, तो इसका आंसर नाइन आ गया। क्लियर? क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे क्या कह रहा है, एक्सप्रेस करो सेक थीटा को कॉट की फॉर्म में। तो अभी हमने एक आइडेंटिटी पढ़ी, सेक स्क्वायर थीटा होता है one minus sorry one plus tan square theta. तो सेक थीटा कितना हो जाएगा, अंडर रूट में one plus tan square theta. पर मुझे कॉट के फॉर्म में लिखना है तो मैंने टेन को लिख दिया वन अपॉन में cot square theta, base same किए तो cot square theta plus one upon में आ जाएगा मेरे पास cot square theta, under root ऐसी है। तो न्यूमरेटर पे तो अंडर रूट रहेगा क्योंकि वो हट नहीं सकता, पर डिनोमिनेटर में स्क्वायर से रूट कट गया तो कॉट थीटा आ गया। तो देख लो आपने सेक थीटा को कॉट की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। क्लियर है? चलिए एक क्वेश्चन नंबर टेन और करते हैं यहाँ पर। इसमें आपसे क्या कह रहा है, if x is equal to a sec theta and y is equal to b tan theta, then find the value of b square x square minus a square y square. Value put करो सीधा सीधा। तो बी स्क्वायर ऐसी है, x की जगह मैंने x की वैल्यू पुट कर दी, स्क्वायर ऐसी है, ए स्क्वायर ऐसी है, y की जगह मैंने y की वैल्यू पुट कर दी। तो यहाँ आ जाएगा sec square theta a square b square tan square theta. यहाँ से मैंने a square b square common ले लिया तो sec square theta minus tan square theta आ गया। और अभी हमने पीछे आइडेंटिटी पढ़ी थी कि sec square theta minus tan square theta one होता है, तो फाइनली आपका आंसर आ गया a square b square. Clear है? तो आज की क्लास में ये वाले फाइव क्वेश्चंस भी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आगे की क्लास में आगे के फाइव क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लेंगे। धीरे धीरे इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस चैनल पे अपलोड हो जाएंगे, प्लस और चैप्टर के क्वेश्चंस भी अपलोड होने स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब कर रखा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए, उन्हें बताइए कि support material के चैप्टर के सॉल्यूशंस इस चैनल पे अपलोड होने स्टार्ट हो गए हैं, ताकि वो भी बोर्ड एग्जाम से पहले इनकी प्रिपरेशन कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आपको वीडियो अच्छी लगी आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you.